यामाहा मोटर इंडिया ने रिसेंटली अपनी Yamaha R15 V4 के लाइनअप को 2024 के लिए अपडेट किया था और जो पहले से Yamaha R15 V4 के लाइनअप में कलर्स आते रहे हैं उनको भी थोड़ा बहुत 2024 के लिए चेंज किया गया था। जैसे कि रेड कलर आता है या फिर जो ब्लू कलर आता है उनको 2024 के लिए थोड़ा सा चेंज किया गया है और उनके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। लेकिन दोस्तों ये जो फिलहाल आप फ्रेम में मोटरसाइकिल देख रहे हैं जिसमें कि आपको पर्पल पिंकिश कलर के व्हील दे रखे, ये बिल्कुल एक नया कलर है जो कि Yamaha R15 V4 2024 के लिए ऐड किया गया है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपसे मैग्नेटा कलर के बारे में ही डिटेल में बात करने वाला हूं कि ये कलर देखने में कैसा लगता है, क्या इसके फीचर्स हैं, क्या इसकी Specifications है और कौन-कौन से वेरिएंट में ये कलर अवेलेबल कराया गया है और ये वाला पर्टिकुलर कलर आपको On-Road कितने का पड़ने वाला है। और सबसे पहले इस कलर के भी डिजाइन और लुक्स के मामले में ही बात करते हैं कि ये कलर देखने में कैसा लग रहा है और क्या-क्या इसमें चेंजेस हैं और कहां पर कौन सा कलर दे रखा है। तो दोस्तों ये जो आपका मैग्नेटा वाला कलर है, इसका जो बेस कलर है जो कि आपको ज़्यादातर पैनल्स पर दिखाई देगा वो आपका ये डार्क ग्रे है, जो कि फिलहाल आप वीडियो में देख रहे हैं थोड़ा सा लाइट होकर के आ रहा है, लेकिन रियलिटी में ये कलर और थोड़ा सा ज्यादा डार्क है और ज्यादातर पैनल्स पर आपको यही कलर दिखाई देगा। बाकी अगर आप प्रॉपर फ्रंट प्रोफाइल के मामले में बात करते हैं तो इधर आपका ये डार्क ग्रे कलर हो गया, बाकी सेंटर में आपको ब्लैक और ब्लू कलर के ग्राफिक्स दे रखे हैं। नीचे जो आपका मड गार्ड है ये आपको ब्लैक कलर का ही दिया जाता है, जिस पर आपको बस एक यामाहा की ही बैजिंग दी जाती है। और जो फ्रंट फेयरिंग है इधर भी आपको Yamaha R15 की बैजिंग दी जाती है। इस कलर के साथ सस्पेंशन आपको गोल्डन की जगह ब्लैक कलर के दिए जाते हैं। वहीं पर इसके जो व्हील्स है ये आपको डार्क पिंक या फिर आप इसको लाइट पर्पल बोल सकते हैं, इस कलर के आपको दिए जाते हैं। बाकी अगर आप साइड फेयरिंग पर बैजिंग वगैरह देखते हैं तो फिर इस पर आपको दो बैजिंग दी जाती है। एक छोटी वाली बैजिंग हो गई जो कि आपको ये और ज्यादा डार्क ग्रे कलर में दे रखी है। बाकी R15 की एक बड़े वाली बैजिंग भी है जो कि आपको ब्लू और ये पिंक कलर में दे रखी है और उसके नीचे छोटी सी वर्जन 4.0 की बैजिंग हो गई। इसके अलावा साइड फेयरिंग के मामले में कोई और स्टिकर या फिर आपको ग्राफिक्स नहीं दिए जाते हैं। और जो ऊपर आपका फ्यूल टैंक है ये आपको सिंगल टोन में ही दे रखा है, ये आपको डार्क ग्रे कलर का ही दे रखा है, जिसके ऊपर आपको एक स्टिकर भी दिया जाता है। जैसे कि फ्रंट वाइजर पर भी ब्लैक और ब्लू कलर का दे रखा था, तो दोस्तों यहाँ पर ब्लैक के साथ पिंक कलर के स्टिकर्स दिए गए हैं। इसके अलावा यामाहा के छोटे मोटे स्टिकर्स हो गए, जैसे कि यामाहा मोटरसाइकिल कनेक्ट का हो गया, E20 का हो गया। इसके अलावा और कोई ज्यादा स्टिकर्स इसके फ्यूल टैंक पर नहीं दिए जाते हैं और फ्यूल टैंक देखने में काफी नीट एंड क्लीन लग रहा है। और जो इसके ये रियर पैनल्स होते हैं इधर भी आपको ये बेस कलर दिखाई देगा जो कि आपका डार्क ग्रे है और उसके ऊपर ब्लैक और ये पिंक कलर के कुछ स्टिकर्स हो गई, कुछ स्ट्रिपिंग्स हो गई। उसके नीचे ये जो वीवीए टेक्नोलॉजी है उसकी आपकी एक बैजिंग हो गई। तो कुछ ऐसी सी ये मोटरसाइकिल आपको रियर से दे रखी है। और इसका रियर व्हील भी आपको ये पिंक पर्पल कलर का ही दिया जाता है। बाकी जो इसका एग्जॉस्ट है वो ऐसा ही दे रखा है जैसे कि बाकी और वेरिएंट्स में भी आता है, वही कलर टोन इसकी रखी गई है, जैसे कि ब्लैक हो गया, थोड़ा सा आपको सिल्वर कलर भी दे रखा है। बाकी राइट साइड पर भी आपको लेफ्ट साइड की तरह ही काफी बड़ी बड़ी Yamaha R15 की बैजिंग दी जाती है, जिसका आर आपको थोड़ा डार्क पिंक कलर का दिया जाता है और जो वन है वो थोड़ा सा लाइट पिंक का होता है, उसमें हल्की हल्की ब्लू शेड भी होती है और जो एस वाली बैजिंग है इसमें हल्का सा आपको पिंक कलर दिखाई देगा और बाकी इसमें आपको ब्लू कलर दिखाई देगा और ये बैजिंग देखने में काफी बड़ी लग रही है। और ये पर्टिकुलर मैग्नेटा कलर आपको देखने में कैसा लगा है वो तो आप कमेंट करके बता ही देंगे। बाकी इस पर मैं अपना ओपिनियन दूं, अपना वर्डिक्ट दूं तो दोस्तों इसका जो बेस कलर है जो कि ये डार्क ग्रे कलर है, ये तो देखने में इस मोटरसाइकिल पर काफी अच्छा लग रहा है। और ये जो आपकी आर वन फाइव की छोटे वाली बैजिंग है ये भी देखने में काफी अच्छी लग रही है। लेकिन ये जो साइड फेयरिंग पर काफी बड़ी बड़ी बैजिंग हो गई है, ये देखने में थोड़ी सी ज्यादा ही भड़कीली लग रही है, थोड़ी सी ज्यादा ही बड़ी हो गई है। और मुझे पर्सनली ये बड़ी बड़ी बैजिंग देखने में इतनी ज्यादा अच्छी नहीं लग रही है। बाकी ये जो इसके पिंकिश पर्पल कलर के व्हील हैं ये भी मुझे कोई ज्यादा पसंद नहीं आए हैं। तो दोस्तों देखिए डिजाइन और लुक्स के मामले में तो बस जो भी आपके फर्क आते हैं सारे के सारे कॉस्मेटिकली ही आते हैं, जिनके ऊपर मैं आपसे ऑलरेडी वीडियो में बात कर ही चुका हूं। और बाकी फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस के मामले में ऐसे कोई भी टेक्निकली फर्क नहीं आता है। बाकी बात की जाए कि ये कलर कौन कौन से वेरिएंट में आता है, तो दोस्तों ये जो आपका मैग्नेटा वाला कलर है ये सिर्फ इसके क्विक शिफ्टर वाले वेरिएंट में ही आता है, जिसमें कि आपका ब्लू और व्हाइट कलर भी आता है, ये उसी वाले वेरिएंट में आता है। और इसकी भी एक्स शोरूम की मतलब है ब्लू और जो व्हाइट कलर आता है उसके बराबर ही रखी गई है, मतलब कि इस वाले कलर की भी एक्स शोरूम की मतलब आपकी एक लाख सतासी हज़ार रुपये ही रखी गई है। और ये मोटरसाइकिल आपको दो लाख बीस, दो लाख बाईस हज़ार रुपये के आसपास On-Road पड़ जाएगी। और बाकी अगर आपको ये Yamaha R15 के बारे में और भी डिटेल में जानना है तो मैंने इसके ऊपर और भी काफ़ी वीडियोस बनाई हुई है, जैसे कि इसमें कितने वेरिएंट्स आते हैं, कैसी ये मोटरसाइकिल चलाने में होती है, पर्टिकुलर और भी वेरिएंट्स का मैंने रिव्यू किया हुआ है, जिन सभी की लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया। आप वहाँ से ये Yamaha R15 के और वेरिएंट्स या फिर इसके बारे में और भी ज़्यादा डिटेल में जान सकते हैं। और बस आज की इस वीडियो में इतना ही, और मैं मिलता हूँ अब आपसे अपनी अगली वीडियो में।